Hello friends, welcome to my YouTube channel RT Tuition Academy. आज हम periodic table के एलिमेंट याद करेंगे ट्रिक से, और नंबर ऑफ एलिमेंट के उनके electron, proton और neutron पढ़ेंगे। कितने नंबर ऑफ electron होते हैं, कितने नंबर ऑफ proton होते हैं, कितने नंबर ऑफ neutron होते हैं, और उनके एटॉमिक मास और उनके एटॉमिक नंबर, सब चीज़ इस वीडियो में याद करेंगे। तो शुरू करते हैं। तो ये हमारी periodic table जो आपको दिखाई दे रही है, इसमें हमारे एल्कली मेटल होते हैं, अल्कलाइन अर्थ मेटल होते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट होते हैं, बेसिक मेटल होते हैं, इसमें नॉन मेटल भी होते हैं और मेटलॉइड्स भी होते हैं, हेलोजन ग्रुप भी होते हैं उसमें, और नोबल गैसेज भी होती हैं। पिक्चर में ये हमारी periodic table है। अब देखो आपको ऐसे सिंबल मिलेंगे। ये सबसे पहले नीचे क्या मिलेगा आपको, नेम मिलेगा, एलिमेंट का नाम मिलेगा, और इसके राइट साइड में, राइट साइड में आपको एटॉमिक मास मिलेगा और लेफ्ट साइड में इसका एटॉमिक नंबर मिलेगा। तो आपको ये periodic table दिखाई दे रही है। तो जो हमारे देखो ये हमारा जो हमारा फर्स्ट ग्रुप है, फर्स्ट ग्रुप को बो, बोलते हैं हम एल्कली मेटल। ये क्या हमारा एल्कली मेटल है जो हमारा फर्स्ट ग्रुप है। उसके बाद हमारा ये सेकंड ग्रुप, ये हमारा second group beryllium, magnesium, calcium वाला, ये हमारा अल्कलाइन अर्थ मेटल। जो आपको ये थर्ड वाला है ट्रांजिशन एलिमेंट, आप कलर मैच कर सकते हो, ये इनको बोलते हैं transition element. D block element भी है ये, और ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं इनको। और ये वाले होते हैं हमारे बेसिक मेटल। देखो मेटल तो ये सारे ही हैं, ये भी मेटल है, first group, second group, alkali, alkaline earth metal, D block element, metal तो ये सारे ही हैं, ठीक है। लेकिन इनको भी अलग अलग पार्टों में डिवाइड कर रखा है। तो बेसिक मेटल कौन से हो गए हमारे, बेसिक मेटल ये वाले हमारे। उसके बाद boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, ये पोलोनियम, ये सारे क्या आते हैं हमारे सेमी मेटल, मतलब कि मेटलॉइड बोलते हैं इनको, सेमी मेटल। और जो आपको ये ग्रीन में दिखाई दे रहे हैं ये वाले सारे के सारे, ये कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नियॉन, ये सारे के सारे क्या होते हैं हमारे नॉन मेटल होते हैं। ये सारे के सारे green, light green, dark green, ये ग्रीन वाले क्या हमारे नॉन मेटल है। इनको भी अलग अलग पार्ट में डिवाइड किया है। जैसे कि हमारे ये वाले देखो, ये वाला सत्रहवां ग्रुप होता है हमारा, सेवनटीन ग्रुप, तो ये इसको बोलते हैं हम हेलोजन, हेलोजन ग्रुप। आप कलर मैच कर सकते हो, इसको क्या बोला उसने, हेलोजन ग्रुप बोला है, ठीक है। हमारे periodic table में इसको क्या बोलते हैं हम, हेलोजन ग्रुप बोलते हैं। उसके बाद जो हमारा अठारहवां ग्रुप होता है, अठारहवां ग्रुप को हम बोलते हैं नोबल गैसेज, ठीक है। नोबल गैसेज, इनर्ट गैसेज, इसमें कौन कौन से आएगा, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ठीक है। ये सारे के सारे कैसे हमारी नोबल गैसेज हैं। अब आपको यहाँ पे देखो दो फिल इन द ब्लैंक्स दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे कोई भी एलिमेंट नहीं है, और इनका एटॉमिक नंबर 57 से लेके 71 तक, 57 से लेके 71 तक और 89 से लेके 103 तक।
तो ऊपर वाले क्या हमारे, देखो कलर के अकॉर्डिंग देखे तो इसको क्या बोलते हैं हम, लेंथेनॉइड बोलते हैं, ठीक है। तो इसका जो एलिमेंट है 57 से लेके 57 से लेके कहाँ तक के हमारे ये 57 से 71 तक, ठीक है। तो 57 कहता है लेंथनोन, लेंथेनियम, मतलब लेंथेनॉइड बोलते हैं इन सारे को, इस सीरीज को क्या बोलते हैं, लेंथेनॉइड बोलते हैं। उसके बाद हमारा जो हमारी कौन सी है 89 से लेके 103 तक है, इसको बोलते हैं एक्टिनॉइड। एक्टिनियम से शुरू है, इसको बोलते हैं हम एक्टिनॉइड, ठीक है। तो आ-, होते तो ये क्या है, इसमें periodic table में फिट नहीं हो पाते इनकी periodic properties वगैरह, तो इसलिए इनको अलग रखा है। तो 57 से लेके 71 तक एक्टिनॉइड होते हैं और 89 से लेकर 103 तक ये लेंथेनॉइड होते हैं। ये थी हमारी periodic table. Periodic table का क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब जो नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं हम इसमें आगे, तो आज के हमारे टॉपिक में ये रहेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है इनका, जैसे कि हमारा फर्स्ट एलिमेंट है हाइड्रोजन है, तो इसका एटॉमिक नंबर याद करना, उसमें number of proton, number of neutron, number of electron याद करने, और इनकी वैलेंसी भी याद करेंगे। तो इनकी वैलेंसी वैसे तो हमें वैलेंसी वगैरह याद करने की ज़रूरत नहीं है, हम ट्रिक से निकालना सीखेंगे इनको, ठीक है। तो जब हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे वैसे ही याद हो जाएंगे हमारे। तो कितने नंबर ऑफ electron, proton और न्यूट्रॉन है, ये सब चीज़ें देखेंगे हम। तो ये सारी ट्रिक से याद करेंगे। तो इसके लिए हमें क्या पता करना होता है, नंबर ऑफ proton पता करना होता है। और जो हमारा नंबर ऑफ proton होते हैं वो किसके इक्वल होता है, नंबर ऑफ proton हमारे एटॉमिक नंबर के इक्वल होते हैं, एटॉमिक नंबर के। तो इसका मतलब क्या है, अगर हमें एटॉमिक नंबर याद हो गया, अगर हमें एटॉमिक नंबर पता लग जाएगा तो हम क्या कर सकते हैं, नंबर ऑफ proton निकाल सकते हैं। और नंबर ऑफ neutron निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, क्या होता है, एटॉमिक मास, जिसको हम किससे डिनोट कर देते हैं, मान लो ए से डिनोट कर देते हैं, एटॉमिक मास को ए से डिनोट कर रहे हैं, और माइनस में क्या करते हैं, नंबर ऑफ proton या फिर atomic number, number of proton या फिर एटॉमिक नंबर। और जेड क्या होता है हमारा, जेड होता है हमारा एटॉमिक नंबर। अगर हमारा न्यूट्रल एलिमेंट है ना, इस पे कैटायन है ना ही अनायन है, ना ही पॉजिटिव चार्ज है ना ही नेगेटिव चार्ज है, तो हमारे नंबर ऑफ electron भी क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो इसका मतलब क्या है, नंबर ऑफ electron और प्रोटॉन को ज्ञात करने के लिए तो हमें क्या पता होना चाहिए, उसका एटॉमिक नंबर जेड की वैल्यू पता होनी चाहिए। और नंबर ऑफ neutron को निकालने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए, एटॉमिक मास माइनस में एटॉमिक नंबर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एटॉमिक नंबर को याद करेंगे ट्रिक से। भाई एटॉमिक नंबर ही याद होंगे जब भी तो हमें नंबर proton और electron का पता लगेगा। और मास नंबर और प्रोटॉन का नंबर मतलब कि एटॉमिक नंबर पता होगा जब भी हमें क्या पता लगेगा, न्यूट्रॉन का पता लगेगा। तो सबसे पहले काम हमारा यही है। तो हम क्या करेंगे, नंबर ऑफ proton मतलब कि number of atomic number, atomic number ज्ञात करेंगे इसका। तो शुरू करेंगे।
तो हम एक ट्रिक से याद करेंगे इसका एटॉमिक नंबर को। तो आपको एक ट्रिक याद रखनी है। तो मान लो किसी का कोई दो फ्रेंड है, तो एक फ्रेंड ने क्या किया है, फ्राइडे नाइट को न्यूज़ देखी है, ठीक है। तो आपको एक स्टोरी याद रखनी पड़ेगी। तो ये दो फ्रेंड है, एक फ्रेंड एक, एक फ्रेंड ए है हमारा, एक फ्रेंड हमारा बी है। एक फ्रेंड ए हो गया, एक फ्रेंड बी हो गया। मान लो फ्रेंड ए ने क्या किया, रात को न्यूज़ देखी है और न्यूज़ में इसने क्या देखा है, बोरॉन और कार्बन क्या थे, न्यूज़ में थे। बोरॉन और कार्बन क्या हमारे न्यूज़ में है। और ये न्यूज़ कब देखी है इसने, फ्राइडे नाइट को देखी है। तो ये आके क्या बोलेगा, मान लो बी के साथ सुबह आया या कभी भी सुबह उसके साथ मिलता है, तो क्या बोलता है, हेलो। क्या बोलता है ये, ए को हेलो बोलता है। तो बी क्या बोलेगा, हाय, सिंपली हाय बोलेगा। तो हाय बोलने के बाद क्या है, ए किसको बोलेगा, बी को बोल रहा है लिसन, लिसन सुनो। तो बदले में क्या बोलेगा बी, क्या बोलेगा, बोलो भाई क्या बात है, यही बोलेगा ना, क्या बात है बोलो। तो ए ने बोला हमारे, जो हमारा ए है इसने बोला boron carbon news on Friday night, ठीक है। तो आपको याद रखना। तो ए ने क्या बोला, हेलो, बी ने बोला हाय, और ए ने बोला फिर लिसन, बी ने बोला बोलो क्या बात है, फिर ए ने बोला boron carbon news on Friday night. ये आपको अपने फिंगर्स पे ट्राई कर करके देखना है, वैसे याद हो जाएगी स्टोरी। तो एच से क्या बन जाएगा हमारा, एच फॉर सिंबल हाइड्रोजन का, एच सिंबल क्या रहेगा हमारा, हाइड्रोजन का रहेगा। यहाँ से एच ई सिंबल किसका रहेगा हमारा, हीलियम का रहेगा। एच ई सिंबल किसका रहेगा, हीलियम का रहेगा। या फिर आप या ऐसे याद कर सकते हो, यहाँ पे हाई लिख सकते हो और यहाँ पे हेलो लिख सकते हो। एच ई मतलब कि हीलियम हो जाएगा और यहाँ से एच का मतलब क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन हो जाएगा। जैसे भी याद करो। तो क्या हो गया हमारा, एच ई का मतलब क्या हो गया हमारा, हीलियम हो गया। और एल आई का मतलब हो गया हमारा लिथियम। एल आई का मतलब क्या हो गया, लिथियम। कितना नंबर हो गया, थर्ड नंबर हो गया इसका। बी ई होता हमारा बेरिलियम, कितना नंबर होता है, चार नंबर होता है। बेरिलियम का कितना नंबर होता है हमारा, चार नंबर होता है। बी फोर होता है हमारा बोरॉन, बी फोर कौन सा होता है, बोरॉन नंबर होता है। कितने नंबर, कितने नंबर की उंगली पे आए, पांच, पांच नंबर की उंगली पे आया, तो पांचवा नंबर कितना है, बोरॉन का। छठी उंगली पे कौन आया, कार्बन, तो सी फोर कार्बन, छह नंबर हो गया। यहाँ से न्यूज के एन को लेंगे हम, क्या हो गया, नाइट्रोजन। तो सातवां नंबर किसको होगा, नाइट्रोजन को हो गया। ऑन के ओ से क्या लेंगे हम, ऑक्सीजन लेंगे। आठवां नंबर किसको हो गया, ऑक्सीजन को हो गया। फ्राइडे के एफ से डिनोट करें हम फ्लोरीन को, तो नौवां नंबर किसका है, फ्लोरीन का, ठीक है। तो नौवां नंबर किसको हो गया हमारा, फ्लोरीन को हो गया। और एन ई होता हमारा नियोन, तो दसवां नंबर किसको हो गया हमारा, नियोन हो गया। तो आपको याद रखना, हाई हेलो लिसन बोलो boron carbon news on Friday night. तो इससे आपको इनके hydrogen, helium, lithium, barium, boron, carbon, new, news से नाइट्रोजन, ऑन से ऑक्सीजन और एफ से फ्राइडे, फ्राइडे मतलब कि फ्लोरीन हो जाएगा हमारा, और दसवां नंबर होगा नियॉन का। इससे आपको इनके एटॉमिक नंबर भी याद हो जाएंगे और इनके नाम भी याद हो जाएंगे, ठीक है। तो ये हमारी ट्रिक थी। ये यहाँ तक किसके कितने एलिमेंट की हमने यहाँ तक हमने किया है फर्स्ट टू लेके टेन तक के, फर्स्ट टू टेन तक के एलिमेंट इस ट्रिक से याद कर सकते हो। तो जो नेक्स्ट हमारा नेक्स्ट है, देखो इसमें इससे हमें कितने याद हो गए, टेन एलिमेंट याद, और इनके एटॉमिक मास भी साथ साथ याद कर लेने हैं। तो आपको एक टेबल प्रोवाइड किया है हमने जिससे आपको एटॉमिक मास भी इजीली से याद हो जाएंगे। तो हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर फर्स्ट है और इसका एटॉमिक मास भी हमारा क्या है, वन ही है, ठीक है। हीलियम क्या है, एटॉमिक नंबर टू है और इसका एटॉमिक मास कितना है, फोर है। तो याद रखना एटॉमिक मास फोर है। और एटॉमिक मास क्या होता है हमारा, जो एटॉमिक मास होता है ना हमारा, एटॉमिक मास होता है नंबर ऑफ proton प्लस में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, ठीक है। तो नंबर ऑफ proton और न्यूट्रॉन के सम को ही एटॉमिक मास बोलते हैं, इसलिए इसका इसमें क्या होगा, टू ही हमारे प्रोटॉन होंगे और टू ही हमारे न्यूट्रॉन होंगे, इसलिए हमारा इसका सम फोर आया है, ठीक है। तो फिलहाल के लिए हम नंबर ऑफ proton और मास नंबर निकालना याद कर लेंगे। तो नंबर ऑफ proton mass number कितना हो गया, एटॉमिक मास नंबर कितना हो गया हीलियम का, फोर हो गया। लिथियम का एटॉमिक नंबर कितना हो गया, थ्री हो गया, और इसका मास नंबर कितना होता है, सेवन होता है। बेरिलियम का एटॉमिक नंबर फोर हो गया और इसका मास नंबर नाइन होता है। बोरॉन का एटॉमिक नंबर फाइव था और इसका मास नंबर इलेवन है। कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स है और इसका मास नंबर ट्वेल्व है। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सेवन है और इसका मास नंबर फोर्टीन है। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर एट है और इसका एटॉमिक नंबर सिक्सटीन है। फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना है, फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर नाइन है और इसका मास नंबर नाइनटीन है। और नियॉन का एटॉमिक नंबर कितना हमारा टेन है और इसका मास नंबर कितना हमारा ट्वेंटी है, ठीक है। तो यहाँ तक टेन तक याद किया हमने। तो उसके बाद हम जो नेक्स्ट ट्रिक करेंगे कितने हैं, इलेवन से लेके ट्वेंटी तक, ठीक है। इलेवन से ट्वेंटी तक की याद कर लेंगे। नेक्स्ट हमारे रहेंगे इलेवन से लेके ट्वेंटी एलिमेंट तक, ठीक है। इलेवन से लेके ट्वेंटी एलिमेंट तक के हमें क्या करना है, ट्रिक याद करनी है एलिमेंट को याद करने के लिए। तो आपको याद रखना है, मान लो कोई क्या कम है, मुस्लिम है, तो वो क्या कर रहा है, अल्लाह से ना पेप्सी, सोडा, काजू कचरी या को बहुत सारी चीज़ें खाने की मांग रहे हैं, ठीक है, तो कोई कहता है उससे भाई मेहनत करो अल्लाह से ना मांगो, तो दूसरा आके क्या बोलेगा, मान लो ए और बी हमारा, ए हमारा अल्लाह से क्या मांग रहा है, पेप्सी सोडा कोका कोला और काजू कचरी कतली वगैरह ये सब चीज़ें मांग रहा है। तो बी आके क्या बोलता है, बी आके बोलता है ना मांगे अल्लाह से पेप्सी सोडा कोका कोला और काजू कचरी, काजू कचरी या काजू कतली जो भी आपको अच्छा लगे आप ट्रिक के अकॉर्डिंग याद कर सकते हो। तो ना से क्या हो गया एन ए, एन ए मतलब क्या हो गया हमारा सोडियम। तो कौन सा नंबर है ये, ग्यारह नंबर, क्योंकि दस तक हम कर चुके हैं तो दोबारा से जो फर्स्ट उंगली होगी हमारे ग्यारह नंबर काउंट करेंगे तो ग्यारहवा नंबर किसका हो गया हमारा, सोडियम को हो गया। उसके बाद है हमारा एम और जी, एम और जी से क्या हो गया हमारा एम जी हो गया, एम जी मतलब कि हमारा मैग्नीशियम, तो मैग्नीशियम का नंबर कितना हो गया हमारा बारह नंबर हो गया। उसके बाद ए एल, अल्लाह से हो गया हमारा एल्यूमिनियम, कितना नंबर हो गया तेरह नंबर हो गया। यहाँ पे सिलिकॉन है एस आई, ठीक है, तो एस आई क्या हमारा सिलिकॉन है, चौदहवां नंबर है, जो कि हमारा क्या है चौदहवां नंबर सिलिकॉन, फोर्थ उंगली। उसके बाद phosphorus, phosphorus P four phosphorus, ठीक है, पेप्सी के पी से हम डिनोट करेंगे फॉस्फोरस को, कितना हमारा पंद्रहवां नंबर है, पांचवी उंगली मतलब कि पंद्रहवीं उंगली हो जाएगी हमारी ये। उस, उसके बाद एस फोर सोडा, मतलब सोडा के एस से क्या हो जाएगा हमारा, एस फोर क्या हो जाएगा हमारा सल्फर हो जाएगा, ठीक है, एस फोर सल्फर सोलहवां नंबर हो जाएगा। यहाँ पे सी और एल लेंगे, सी एल, कोका कोला के सी एल से क्या हो जाएगा हमारा क्लोरीन हो जाएगा। तो सत्रहवां नंबर किस किसका हमारा क्लोरीन का है, सत्रहवां नंबर। यहाँ पे आर्गन और को हम यू हटा देंगे तो क्या बन गया ए और R, R A R, A R किसका सिंबल है, आर्गन का सिंबल है। कितना नंबर है हमारा अठारहवां नंबर है, ठीक है, क्लोरीन सत्रह था, आर्गन हमारा अठारह है। उसके बाद काजू के के से हम किसको डिनोट कर रहे हैं, पोटेशियम को, ठीक है, उन्नीसवां नंबर है, ठीक है। तो कौन सी उंगली है ये, नौवीं उंगली है, मतलब कि दस पहले हो चुके तो उन्नीसवीं उंगली हो गई हमारी। तो के फोर क्या हो गया हमारा, के फोर हो गया हमारा पोटेशियम। सी ए कचरी या कतली के सी ए से क्या हो गया हमारा कैल्शियम हो गया, ठीक है, सी ए से क्या हो गया हमारा कैल्शियम हो जाएगा। तो आपको याद रखना है कितने एलिमेंट हो गए हमारे, बीस तक के एलिमेंट हो गए। तो इनके एटॉमिक नंबर भी देख लेते हैं एक बार। अब देखो यहाँ तक तो हम कर चुके थे इनके एटॉमिक नंबर कितने कर चुके थे, नियॉन तक के। दसवां नंबर, दसवां नंबर किसका है, नियॉन का, और इसका एटॉमिक नंबर कितना हो गया, बीस हो गया। उसके बाद जो हमारा ग्यारहवां नंबर है, ग्यारहवां नंबर किसको होता है, ग्यारहवां नंबर हमारा सोडियम को होता है, और सोडियम का ग्यारहवां नंबर है, एटॉमिक मास इसका कितना हो गया हमारा तेईस हो गया। मैग्नीशियम का बारहवां नंबर, एटॉमिक नंबर बारह है, और इसका एटॉमिक मास कितना हो गया हमारा चौबीस हो गया। एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम का एटॉमिक मास तेरह है, और इसका एटॉमिक मा एटॉमिक नंबर तेरह, एटॉमिक मास कितना हो गया सत्ताईस हो गया।
सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर चौदह और एटॉमिक मास कितना हो गया हमारा, अट्ठाईस हो गया। उसके बाद फास्फोरस, फास्फोरस का एटॉमिक नंबर कितना, पंद्रह, और एटॉमिक मास कितना होता है फास्फोरस का, इकतीस होता है। उसके बाद सल्फर, यहाँ सल्फर की स्पेलिंग गलत है थोड़ा देख लेना। तो यहाँ पे क्या है, सल्फर, सल्फर का एटॉमिक नंबर कितना हमारा सोलह है, एस से डिनोट करते हैं, सोलह एटॉमिक नंबर हो गया और एटॉमिक मास इसका कितना हो गया हमारा, बत्तीस हो गया। सत्रह नंबर क्लोरीन का होता है, सत्रहवां नंबर क्लोरीन, एटॉमिक नंबर सत्रह क्लोरीन का होता है और इसका एटॉमिक मास पैंतीस पॉइंट में पाँच होता है। तो याद रखना क्लोरीन का जो हमारा एटॉमिक मास होता है पैंतीस पॉइंट में पाँच होता है। उसके बाद होता है आर्गन, आर्गन का कितना नंबर है, अठारह नंबर है, उस, उसका एटॉमिक मास कितना है, चालीस है। उसके बाद हमारा पोटेशियम, पोटेशियम का एटॉमिक नंबर उन्नीस हो गया और इसका जो पोटेशियम का एटॉमिक मास एक तो होता है उनतालीस और एक होता है उनतालीस, इसका चालीस, इसको बोलते हैं आइसोटोप्स, ठीक है। तो अगला याद रखते हैं हम कैल्शियम, कैल्शियम का कितना नंबर होता है, कैल्शियम का बीस नंबर होता है, एटॉमिक नंबर बीस होता है और इसका एटॉमिक मास कितना होता है, इसका भी एटॉमिक मास चालीस होता है, ठीक है। तो याद रखना आपको ये इसके एटॉमिक नंबर, इसके एटॉमिक मास याद रखने हैं, क्योंकि अब भी हम क्या निकाल लेंगे, इसके नंबर ऑफ electron, proton और न्यूट्रॉन निकालेंगे, जो इसके लिए हमें इनकी जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो ये शुरू करेंगे। इसके बाद हमारा देखते हैं नेक्स्ट, इसमें ये हमने पढ़ चुके हैं एटॉमिक नंबर। उसके बाद आते हैं हमारे नंबर ऑफ electron, proton और न्यूट्रॉन निकालने के लिए। अभी हमने नंबर ऑफ, उम, इलेक्ट्रॉन मतलब कि एटॉमिक मास याद कर चुके हैं। अगर हमें एटॉमिक मास याद हो गए हैं तो जब भी हम नंबर ऑफ प्रोटॉन निकाल सकते हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकाल सकते हैं। तो अभी हमने ट्रिक से देखा, दो हाइड्रोजन का जो हमारा हाइड्रोजन होता है फर्स्ट नंबर होता है, हाइड्रोजन का सिंबल एच है और इसका एटॉमिक नंबर कितना है, वन है। और नंबर ऑफ प्रोटॉन भी कितने हो गए इसमें, वन नंबर ऑफ प्रोटॉन भी कितने हो गए, वन हो गए। और न्यूट्रॉन इसमें जीरो होता है क्योंकि इसका मास नंबर भी कितना होता है हमारा, वन ही होता है। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो गए हमारे, वन हो गए। तो अभी अभी हमने देखा भी हाइड्रोजन में क्या था, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर भी वन, मास नंबर भी वन। और मैंने आपको बताया था भी जो एटॉमिक नंबर निकालने के लिए, एटॉमिक नंबर तो हमें ट्रिक याद से याद हो गए, और जो इसका मास नंबर वो क्या होता है, मास नंबर होता है हमारा नंबर ऑफ प्रोटॉन प्लस में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, ठीक है, नंबर ऑफ प्रोटॉन प्लस में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन क्या हो जाएंगे फिर, ये प्लस है इस तरफ आके मास में से माइनस हो जाएगा, एटॉमिक मास माइनस में नंबर ऑफ प्रोटॉन। तो इससे क्या निकाल सकते हैं, इससे हम निकाल सकते हैं इसके नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, ठीक है, कितने नंबर ऑफ न्यूट्रॉन है इसमें से निकाल सकते हैं। अगर हमारा एटॉमिक नंबर वन है तो प्रोटॉन भी कितने हो गए हमारे, वन हो गए, और मास नंबर भी वन था तो न्यूट्रॉन कितने हो गए इसमें, जीरो हो गए। तो हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन कितने हमारे, जीरो है, और इलेक्ट्रॉन भी कितने हैं, वन है।
proton भी वन नहीं, proton, proton भी वन ही हो गए, इलेक्ट्रॉन भी वन ही हो गए, लेकिन नंबर ऑफ neutron कितने हमारे? जीरो है। समझ में आया होगा ना कैसे जीरो है। और वैलेंसी की बात करते हैं, वैलेंसी कैसे निकाल लेंगे हम इसकी। हम, हमने atomic structure की वीडियो में बोर मॉडल पढ़ा था। बोर के अकॉर्डिंग क्या था भाई, बोर ने बोला था भाई हमारे सारे के सारे इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, ऑर्बिट में रिवॉल्व करते हैं, बीच में सेंटर हो गया और साइड में क्या हमारी ऑर्बिट है। तो थोड़ा इधर बना लेते हैं इसको, नहीं बनते, चलो ऐसे ही बना लेते हैं भाई। ये ऑर्बिट है तो कैसे बनेंगे, के एल एम एन, इस तरह से इसको क्या किया था हमने, डिनोट किया था के एल एम एन से। तो उसके बाद तो इसने क्या बोला था भाई, पहली सेल क्या हमारी के है, दूसरी सेल क्या हमारी के है, पहली सेल के, दूसरी सेल एल, तीसरी सेल एल और चौथी सेल क्या हमारी एन है। ठीक है, इसमें नंबर ऑफ के में कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, के में आएंगे हमारे दो, और एल में कितने आएंगे हमारे एट, एम में भी कितने आएंगे हमारे एट, और एन में कितने आएंगे हमारे अठारह। ठीक है, तो ये किसने बोला था, ये बोला था हमारा बोर मॉडल ने। अब हाइड्रोजन की बात करेंगे, जब हम हाइड्रोजन में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो ये किस में आएगा, के सेल में आएगा। और इसको स्टेबल होने के लिए कितने की जरूरत है, दो की जरूरत है। स्टेबल किस में होएगा, ये दो में होएगा। अब देखो दो में अगर स्टेबल होता है तो कितने की जरूरत है इसको, एक की जरूरत है। ये एक ले भी सकता है, एक दे भी सकता है, तो इसलिए इसकी वैलेंसी कितनी होगी हमारी, वन होगी। गेन और लॉस से डिपेंड करेगी वैलेंसी, तो कितने इलेक्ट्रॉन इसको स्टेबल होने के लिए गेन करने पड़े या कितने इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट करने पड़े, वही क्या हो गया हमारी वैलेंसी होगी। ठीक है, जो मिनिमम होगी, कितने इलेक्ट्रॉन मिनिमम डोनेट करने पड़े या मिनिमम गेन करने पड़े, उसी को क्या बोलेंगे हम, वैलेंसी बोलेंगे। ठीक है, तो ये हमारी हाइड्रोजन की वैलेंसी कितनी होगी, वन होगी। इसी तरह क्या हमारा सेकंड हीलियम, हीलियम में एटॉमिक नंबर कितना था, टू है, मतलब कि नंबर ऑफ proton और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो कितने हो गए इसके अंदर, टू हो गए। लेकिन हमने ज्ञात किया था भाई हीलियम को हम क्या लिखते हैं, हीलियम को हम लिखते हैं टू फोर। एटॉमिक नंबर इसका कितना है, टू है, एटॉमिक मास इसका कितना है, फोर है। अब देखो एटॉमिक मास फोर है तो क्या है, मास में से क्या घटाएंगे हम, proton घटाएंगे। मास कितना फोर है, proton कितने हमारे टू है, तो नंबर ऑफ neutron भी कितने आ गए हमारे, टू आ गए। ठीक है, और वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन भरने की बात करते हैं तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, टू इलेक्ट्रॉन आएंगे। अब ये तो स्टेबल हो गया, स्टेबल हो गया तो इसका मतलब इसकी वैलेंसी कितनी हो गई हमारी, जीरो हो गई। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, वैलेंसी निकाल सकते हैं इनकी। तो ये थे हमारा हाइड्रोजन और हीलियम के वैलेंसी। इसके बाद देखते हैं लिथियम की। पहले इसको साफ कर लेते हैं, हमारा इरेजर, ये हमारा इरेजर है, यहाँ साफ करते हैं इसको।
ठीक है, उसके बाद हमारा, उसके बाद हमारा लिथियम। अब लिथियम का सिंबल क्या है, एल आई है, और इसका जो एटॉमिक नंबर है कितना था लिथियम का, थ्री था। एटॉमिक नंबर कितना हमारा, थ्री है। तो मतलब proton भी थ्री हो गए और electron भी हमारे थ्री हो गए। लेकिन लिथियम के केस में हमने पढ़ा था, लिथियम का जो एल आई से डिनोट करते हैं तो एटॉमिक नंबर थ्री हो गया और मास नंबर इसको होता है सेवन। कितना होता है, सेवन होता है। अगर मास नंबर सेवन है इसका तो नंबर ऑफ neutron क्या होंगे, मास माइनस में proton, या फिर जेड, एटॉमिक नंबर जेड से भी डिनोट कर सकते हैं इसको। तो देखो number of, number of proton सबसे पहले कितने हो गए, थ्री हो गए। नंबर ऑफ electron भी कितने हो गए इसके अंदर, थ्री हो गए। और नंबर ऑफ neutron कितने होंगे, मास में से सात में से तीन जाएँगे, कितने हो गए, चार हो गए। ठीक है, तो देखो यही था हमारा नंबर ऑफ neutron कितने हमारे, चार है। नंबर ऑफ neutron कितने रहेंगे हमारे इसमें, चार रहेंगे। Electron भी, electron भी तीन, proton भी तीन, नंबर ऑफ neutron चार। लेकिन valency कितनी है इसकी, वन है। कैसे है, देखो यहाँ पे हमने अभी बोर मॉडल की बात की थी। बोर मॉडल के अकॉर्डिंग ये क्या हमारा, ये हमारा के है और ये हमारा के एल एल सेल है। अब इसमें दो electron तो किसमें आएँगे, दो electron तो आ गए हमारे के के अंदर। अब जो तीसरा electron है, तीसरा electron किसमें जाएगा, एल के अंदर। अब इसको आठ पूरे करने हैं। अभी हमने देखा था भाई के के अंदर कितने आएँगे, टू आएँगे। के एल के अंदर कितने आएँगे, आठ आएँगे। एम के अंदर भी कितने आएँगे, आठ आएँगे। अब स्टेबल होने के लिए या तो ये दो पूरे करे या फिर इसको आठ पूरे करे पड़े, या तो दो पूरे करे अपने वैलेंस सेल के अंदर या फिर आठ पूरे करें। लेकिन जैसे हमें दिखाई दे रहा है भाई दो पूरे करने ज्यादा आसान है आठ पूरे करने के वाले। अगर इसको आठ पूरे करने हैं तो क्या करना पड़ेगा, इसको सात किसी से लेने पड़ेंगे और दो पूरे करने के लिए इसको एक किसी को देना पड़ेगा। तो देना ज्यादा आसान है, एक ही तो देना है। तो एक electron को डोनेट करना तो ये क्या करेगा, एक electron को लॉस कर देगा। ठीक है, तो इसकी valency कितनी रहेगी हमारी, वन रहेगी। तो इसलिए लिथियम की valency कितनी हमारी, वन है। और टू वन, पहले साल में टू भरे और वन साल में वन electron हमारे एल सेल में गया, तो valency कितनी है, वन रही। उसके बाद जो हमारा फोर्थ एलिमेंट है वो क्या है, बेरिलियम है। एटॉमिक नंबर फोर, proton और electron कितने हो गए इसमें, फोर हो गए। ठीक है, proton और electron कितने हो गए इसके अंदर, फोर हो गए। और हमने देखा था जो हमारा बेरियम था, तो बेरियम का मास नंबर कितना था हमारा, बेरियम का मास नंबर था हमारा 9। तो बेरियम को किससे डिनोट करते हैं हम, बेरियम को डिनोट करते हैं, अभी पेंसिल को सिलेक्ट कर लेते हैं एक मिनट, ये हमारी कहाँ गई पेंसिल, ये हमारी पेंसिल होगी। तो देखो बेरियम को, बेरियम ने बेरिलियम को अभी हमने देखा था बेरिलियम का मास नंबर कितना था, बेरिलियम का मास नंबर था हमारा 9, एटॉमिक नंबर कितना है इसका 4 है और मास नंबर कितना है 9 है। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की बात करते हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने आ गए इसमें, या प्रोटॉन, नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने आएंगे इसके, जितना हमारा एटॉमिक नंबर है, 4 एटॉमिक नंबर है, इलेक्ट्रॉन भी इसमें कितने हो गए 4 हो गए। नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने हो जाएंगे, मास नंबर माइनस में एटॉमिक नंबर, तो कितने हो गए 5 हो गए। ठीक है, तो यही है हमारा भाई नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं इसमें 5 है, नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं इसके अंदर 5 है। ठीक है, बेरिलियम के अंदर नंबर ऑफ प्रोटॉन 5 है। अब वैलेंस सेल की बात करते हैं, वैलेंसी की बात करते हैं, वैलेंस सेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन है, वैलेंसी की इसकी कितनी रहेगी। ठीक है, अब अगर इसके अंदर कितने 4 इलेक्ट्रॉन है, 4 इलेक्ट्रॉन है तो 2 इलेक्ट्रॉन तो ये आके आ गए वैलेंस सेल के अंदर आ गए, 2 इलेक्ट्रॉन को आएंगे वैलेंस इसमें के सेल के अंदर आएंगे, के सेल के अंदर, तो अगले 2 इलेक्ट्रॉन किस में जाएंगे, एल सेल के अंदर जाएंगे, किस में जाएंगे, एल सेल के अंदर जाएंगे। अभी हमें पता भाई स्टेबल होने के लिए इसको 8 की जरूरत है, 8 की जरूरत है या फिर 2 से स्टेबल हो जाए। 8 करने के लिए इसको क्या करने पड़ेंगे, किसी से 6 इलेक्ट्रॉन लेने पड़ेंगे, और 2 करने के लिए किसी को 2 इलेक्ट्रॉन देने पड़ेंगे। तो कौन सा ज़्यादा आसान है, 2 इलेक्ट्रॉन को देना ज़्यादा आसान है एज टू 6 इलेक्ट्रॉन को लेने के, इसलिए इसकी जो वैलेंसी रहेगी हमारी कितनी रहेगी, 2 रहेगी। ठीक है, तो इसलिए हमने क्या किया है, बेरिलियम को ऐसे लिखा है 2 2, 2 इलेक्ट्रॉन के में 2 इलेक्ट्रॉन एल के अंदर। ठीक है, तो वैलेंसी भी कितनी रहेगी इसकी, 2 रहेगी। उसके बाद हमारा बोरॉन, बोरॉन को बी से डिनोट करते हैं हम, सिंबल बी है इसका। एटॉमिक नंबर कितना है इसका, 5 है, एटॉमिक नंबर 5 है। अगर एटॉमिक नंबर 5 है तो नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, 5 ही हो गए। और बोरॉन को हम कैसे लिखते हैं, बोरॉन का एटॉमिक नंबर भी याद किया था, बोरॉन का एटॉमिक नंबर 11 होता है। ठीक है, तो इसको लिखेंगे कैसे हम, तो बोरॉन को हम लिखेंगे कैसे, बोरॉन को हम ऐसे लिखेंगे, बोरॉन बी से डिनोट करेंगे, एटॉमिक नंबर कितना हो गया, 5 हो गया, और एटॉमिक मास इसका कितना होता है, 11 होता है। ठीक है, बोरॉन का एटॉमिक मास कितना होता है, 11 होता है, बोरॉन का सिंबल बी होता है, एटॉमिक नंबर 5 होता है। तो नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हो गए, 5 हो गए, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी कितने हो गए, 5 हो गए, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने हो गए, 11 माइनस में 5, तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने हो गए इसके अंदर, 6 हो गए।
अब इलेक्ट्रॉन फिलिंग की बात करते हैं, इलेक्ट्रॉन कैसे फिल करेंगे भाई? छः इलेक्ट्रॉन इसके पाँच इलेक्ट्रॉन फिल करने हैं, दो इलेक्ट्रॉन तो के के अंदर आ गए, तो तीन इलेक्ट्रॉन किसमें आएंगे? तीन इलेक्ट्रॉन आएंगे हमारे एल सेल के अंदर, ठीक है, तीन इलेक्ट्रॉन एल सेल के अंदर आएंगे। तो वैलेंसी क्या होगी? वी से डिनोट करते हैं। अब देखो आठ पूरे करने हैं तो या तो पांच किसी से ले या तीन किसी को दे दे, या तो पांच किसी से ले ले या तीन किसी को दे दे। तो वैलेंसी इसकी कितनी रहेगी हमारी? वैलेंसी रहेगी इसकी हमारी थ्री, ठीक है। तो इसलिए हमने क्या किया है, बोरॉन को ऐसे लिखा है भाई, पांच एटॉमिक नंबर, पांच नंबर प्रोटॉन और छः नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, ठीक है। ग्यारह में से पांच जाएंगे, छः नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, पांच इलेक्ट्रॉन। वैलेंस सेल के के अंदर दो इलेक्ट्रॉन फिल किए, एल के अंदर तीन इलेक्ट्रॉन फिल किए, और वैलेंसी भी कितनी हो गई इसकी हमारी? तीन हो गई। और यही क्वेश्चन हमारा एसएससी सीएचएसएल के अंदर आया हुआ है दो हज़ार बाईस के अंदर और दो हज़ार तेईस के अंदर, ठीक है। तो एसएससी सीएचएसएल के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है ये, तो याद रखना। उसके बाद हमारा एटॉमिक नंबर छः, ठीक है, एटॉमिक नंबर छः किसको होता है हमारा? कार्बन को होता है। एटॉमिक नंबर छः कार्बन का, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी कितने हो गए हमारे? छः ही हो गए। तो इसको कैसे करेंगे हम, तो इसको पहले साफ कर लेते हैं। अब देखो एटॉमिक नंबर कितना हमारा? छः। तो कार्बन को हम कैसे लिखते हैं? कार्बन को हम लिखते हैं सी सिक्स एच बारह, बारह इसका एटॉमिक मास है, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी छः है, नंबर ऑफ प्रोटॉन भी छः है, और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन बारह माइनस में छः, तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन भी कितने आ गए जाएंगे इसके अंदर? छः ही आ जाएंगे। तो कार्बन के अंदर नंबर ऑफ न्यूट्रॉन भी कितने आ गए हमारे? सिक्स ही आ गए, ठीक है। अगर सिक्स इलेक्ट्रॉन है तो कैसे फिल करेंगे? दो इलेक्ट्रॉन तो के के अंदर आ गए, चार इलेक्ट्रॉन किस में आएंगे हमारे? एल के अंदर आएंगे। अब आठ पूरे करने के लिए ये चार किसी से ले ले या चार किसी को दे दे, एक ही बात है। तो इसकी वैलेंसी कितनी होगी हमारी? फोर हो जाएगी। तो वैलेंसी कार्बन की कितनी होती है? फोर होती है, ठीक है। तो इसलिए कार्बन को हमने क्या लिखा? छः एटॉमिक नंबर, छः प्रोटॉन और छः नंबर ऑफ न्यूट्रॉन और छः नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। फिल कैसे किया इसका? टू फोर, के के अंदर टू और एल के अंदर हमने फोर, और वैलेंसी कितनी होगी इसकी? फोर रहेगी। उसके बाद हमारा नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है हमारा? सात तो होता है। नाइट्रोजन एन, एटॉमिक नंबर सात, नंबर ऑफ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, नंबर ऑफ प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन तो कितने हो गए? सात ही हो गए। लेकिन जो इलेक्ट इसका नाइट्रोजन का एटॉमिक मास होता है चौदह होता है। एटॉमिक मास कितना होता है इसका? चौदह होता है। सात में से सात जाएंगे, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन में कितने आ जाएंगे हमारे? सात ही आ जाएंगे, ठीक है भाई।
के सेल के अंदर हमने कितने फिल किए, टू इलेक्ट्रॉन फिल किए, पांच इलेक्ट्रॉन किस में जाएंगे, एल के अंदर जाएंगे। अब इसको स्टेबल होने के लिए अगर हम इसमें पांच इलेक्ट्रॉन फिल कर रहे हैं, यहाँ पे पांच इलेक्ट्रॉन, इसको स्टेबल होने के लिए क्या करना पड़ रहा है, या तो पा-, तीन इलेक्ट्रॉन किसी से ले ले या फिर पांच इलेक्ट्रॉन किसी को दे दे। तो तीन लेना आसान है, इसलिए नाइट्रोजन हो गया हमारा। जो हमारे नाइट्रोजन की वैलेंसी होती है, नाइट्रोजन की वैलेंसी कितनी होती है, नाइट्रोजन की वैलेंसी तीन होती है, तो याद रखना। उसके बाद हमारा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का आठवां नंबर होता है, इसको एटॉमिक नंबर आठ, नंबर ऑफ प्रोटॉन भी आठ, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी आठ, और जो इसका एटॉमिक मास होता है, ठीक है, तो याद रखना ऑक्सीजन को क्या लिखते हैं, ऑक्सीजन को हम लिखते हैं आठ सोलह। एटॉमिक मास कितना है, सोलह, तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने आ जाएंगे, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन भी कितने हो गए हमारे, आठ हो गए। तो के सेल के अंदर क्या है, दो इलेक्ट्रॉन आएंगे ऑक्सीजन में, के सेल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन आएंगे, और एल सेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे हमारे, एल सेल के अंदर हमारे छः इलेक्ट्रॉन आएंगे, ठीक है। तो याद रखना के सेल के अंदर दो, एल सेल के अंदर छः, तो वैलेंसी कितनी होगी, दो, क्योंकि आठ पूरे करने हैं तो या तो छः किसी को दे के दो से स्टेबल हो जाए, या फिर दो इलेक्ट्रॉन किसी से लेके आठ को स्टेबल कर लें। तो दो लेना आसान है एज बजाय छः देने के, तो इसलिए वैलेंसी कितनी होगी इसकी, छः होगी। उसके बाद हमारा फ्लोरीन, फ्लोरीन का सिंबल एफ होता है, एटॉमिक नंबर नाइन है, मतलब number of electron, number of proton और इलेक्ट्रॉन कितने हो गए हमारे, नाइन हो गए। जो हमारा फ्लोरीन का एटॉमिक मास होता है ना, वो उन्नीस होता है। तो फ्लोरीन का कैसे लिखते हैं हम, फ्लोरीन को हम लिखेंगे एफ नाइन नाइनटीन, ठीक है। तो न्यूट्रॉन कितने हो जाएंगे, माइनस करेंगे तो कितना आ गया, दस आ गया। तो न्यूट्रॉन कितने आ गए हमारे इसके अंदर, दस न्यूट्रॉन आ गए। नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने आ गए फ्लोरीन के अंदर, दस न्यूट्रॉन हो गए। फिल कैसे किया, दो इलेक्ट्रॉन के के अंदर, सात इलेक्ट्रॉन एल के अंदर। तो वैलेंस सेल के अंदर कितने हैं, सात इलेक्ट्रॉन है, एक की जरूरत आठ पूरे होने के लिए। तो number of neutron, number, number of neutron तो टेन है, नंबर ऑफ वैलेंसी मतलब वैलेंसी कितनी आ जाएगी इसके अंदर, फ्लोरीन के अंदर वैलेंसी वन होती है, क्योंकि आठ पूरे करने के लिए एक की जरूरत है, तो इसलिए क्या करेगा, एक किसी से ले लेगा, ठीक है। तो एक ले लेगा तो इसकी वैलेंसी कितनी होगी, एक होगी। और यही क्वेश्चन एसएससी सीएचएसएल के अंदर दो हज़ार बाईस में आया हुआ है और दो हज़ार तेईस के अंदर भी आया हुआ है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है वैलेंसी का टॉपिक। ये थी हमारी फ्लोरीन की। अगला हमारा जो एटॉमिक नंबर होता है हमारा टेन, तो एटॉमिक नंबर टेन, देखो एटॉमिक नंबर टेन किसका होता है हमारा? नियॉन को होता है। किसका होता है एटॉमिक नंबर टेन? नियॉन का। नियॉन सिंबल एन ही होता है, टेन एटॉमिक नंबर है, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो गए हमारे? टेन हो गए। तो नियॉन को कैसे लिखते हैं? नियॉन का एटॉमिक मास होता है बीस, नियॉन टेन ट्वेंटी। अब नंबर ऑफ न्यूट्रॉन की तो है ट्वेंटी में से टेन जाएंगे, कितना आ गया? टेन ही आएंगे। वो वैलेंस सेल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन तो के के अंदर, एट इलेक्ट्रॉन किस में आएंगे हमारे? एल के अंदर आएंगे। अब देखो इसको स्टेबल होने के लिए दो चाहिए थे के के अंदर और एल के अंदर आठ चाहिए थे, आठ ही पूरे हो गए ना कंप्लीट, ना इसको लेने हैं किसी से ना इसको देने हैं किसी से। तो इसका जो वैलेंसी होगी नियॉन की, नियॉन की वैलेंसी कितनी होगी हमारी? जीरो होगी। उसके बाद हमारा ग्यारहवां नंबर किसका था? सोडियम का था, एन ए, एन ए सोडियम ग्यारहवां नंबर, नंबर ऑफ प्रोटॉन ग्यारह है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी ग्यारह है। लेकिन जो सोडियम का एटॉमिक मास होता है, सोडियम का एटॉमिक मास तेईस होता है, ठीक है। तो याद रखना सोडियम का एटॉमिक मास कितना होएगा? तेईस होएगा। एटॉमिक मास अगर तेईस है, नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं? ग्यारह हैं, तो क्या करेंगे? एटॉमिक मास में से एटॉमिक नंबर मतलब प्रोटॉन घटा देंगे, कितना आएगा? बारह आएगा। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने आ गए हैं सोडियम के अंदर? बारह आ गए, ठीक है। वैलेंसी की बात करते हैं। अब देखो सोडियम की बात हो रही है ये हमारी, पहले इसको इरेज कर लेते हैं हम। वैलेंसी सोडियम की याद करेंगे हम, कैसे करेंगे। अब देखो इलेक्ट्रॉन को फिल करना, अगर हमें कितने इलेक्ट्रॉन फिल करने हैं? ग्यारह फिल करने हैं। सोडियम का नंबर हमारा कितना होता है? सोडियम का नंबर होता है हमारा ग्यारह, ग्यारह इलेक्ट्रॉन को फिल करना है, सोडियम ग्यारह। अब देखो सोडियम हमारे क्या इतना है? ग्यारह है, तो कैसे लिखेंगे इसको? एन ए ग्यारह, ठीक है, तेईस इसका एटॉमिक मास होता है, तो याद रखना आपको। इलेक्ट्रॉन को फिल कर रहे हैं हम, ग्यारह इलेक्ट्रॉन फिल करने हैं, तो क्या करेंगे? दो इलेक्ट्रॉन तो यहाँ आ गए और अगले आठ इलेक्ट्रॉन किस में आएंगे? एल के अंदर। एक दो तीन चार पाँच, ये छः हो गया, ये सात हो गया और यहाँ पे आठ हो गया। टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हो गए? दस हो गए। जो हमारा ग्यारहवां इलेक्ट्रॉन भरा जाएगा वो किस में जाएगा? एम के अंदर जाएगा, के के एल एम, ठीक है। ग्यारहवां इलेक्ट्रॉन किस में जाएगा? एम के अंदर जाएगा। और इसमें भी स्टेबल होने के लिए आठ की जरूरत है। अब या तो किसी से सात ले लें या एक इलेक्ट्रॉन को किसी को दे दे, तो देना आसान है, तो इसकी सोडियम की वैलेंसी कितनी होगी हमारी, वन रहेगी, ठीक है। तो सोडियम की वैलेंसी भी कितनी रहेगी हमारी, वन रहेगी। तो इसकी electron configuration two eight one K L M, ठीक है। उसके बाद मैग्नीशियम, मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर बारह, इलेक्ट्रॉन नंबर ऑफ न्यूट्रॉन भी बारह, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी बारह और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन भी बारह, क्योंकि हम किसको, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम है ना एम जी, ठीक है, हाँ मैग्नीशियम एम जी। तो मैग्नीशियम को हम कैसे लिखते हैं, एम जी बारह चौबीस, मतलब लिखिए नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं, बारह है। मैग्नीशियम में नंबर ऑफ प्रोटॉन बारह है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी बारह है और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन चौबीस में से बारह जाके तो कितने होंगे, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन भी बारह रहेंगे। और वैलेंस सेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे इसके, टू। तो स्टेबल होने के लिए इसको कितने की इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, छः की जरूरत है। तो छः या तो किसी से ले ले या दो किसी को दे के वो क्या हो गया, नियॉन बन के स्टेबल हो जाए, ठीक है। तो वैलेंसी कितनी रहेगी इसकी, टू रहेगी। या तो क्या करे ये छः इलेक्ट्रॉन को किसी से ले, या फिर ये दो इलेक्ट्रॉन जो वैलेंस सेल के अंदर है ये किसी को दे दे, तो देना ज़्यादा आसान लगता है इसको। तो इसकी वैलेंसी कितनी रहेगी मैग्नीशियम की, दो रहेगी। उसके बाद हमारा एल्यूमिनियम, तो याद रखना एल्यूमिनियम कितना होता है, ए एल होता है, तेरह, तेरह नंबर होता है। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन कितने हो गए, तेरह तेरह हो गए। लेकिन इसका जो मास नंबर होता है ना एल्यूमिनियम का, ए एल सिंबल होता है, मास नंबर इसका सत्ताईस होता है, ठीक है। मास नंबर सत्ताईस होगा, एटॉमिक नंबर इसका तेरह हो गया। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने होंगे, सत्ताईस में से तेरह जाएंगे तो चौदह हो गए। नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने हो गए इसके अंदर, चौदह हो गए। अब वैलेंस सेल के अंदर कितने हो गए, टू एट थ्री। वैलेंस सेल के अंदर मैग्नीशियम में दो इलेक्ट्रॉन थे, एल्यूमिनियम में एक और इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएगा तो कितने हो गए, तेरह हो जाएंगे। तो वैलेंस सेल के अंदर तीन, तीन ही इलेक्ट्रॉन रहेंगे, तो वैलेंस भी इसकी कितनी होगी, तीन रहेगी। अगला हमारा सिलिकॉन, सिलिकॉन का ऐसा ही होता है सिंबल, चौदह नंबर होता है सिलिकॉन का, नंबर ऑफ प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन चौदह है। जो इसका मास नंबर होता है अट्ठाईस होता है, ठीक है। एस आई को डिनोट करते हैं, मास नंबर कितना रहेगा इसका, अट्ठाईस रहेगा, याद रखना। तो चौदह में से अट्ठाईस जाएंगे कितना रहेगा, चौदह रहेगा, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन कैसे फिल करेंगे, टू एट फोर, ठीक है, कितने हो गए, चौदह ही हो गए ना, दस और दो, दस और चार चौदह, ठीक है। एम सेल के अंदर चार इलेक्ट्रॉन फिल किए, या तो चार किसी से ले ले या चार किसी को दे दे। तो सिलिकॉन की जो वैलेंसी रहेगी हमारी कितनी रहेगी, चार ही रहेगी। उसके बाद पंद्रहवा नंबर फॉस्फोरस, पंद्रह नंबर किसका है, फॉस्फोरस का है। प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन तो कितने हो गए, पंद्रह हो गए। लेकिन जो इसका मास नंबर होता है ना, देखो मास नंबर अभी हमने देखा था तो फॉस्फोरस का मास नंबर कितना था? इकतीस था, ठीक है। कितना है फॉस्फोरस का मास नंबर? इकतीस। अगर हम क्या करेंगे, इकतीस में से पंद्रह घटाएंगे कितना आ जाएगा हमारा? सोलह आ जाएगा। इकतीस में से पंद्रह करेंगे माइनस तो कितना हो गया? सोलह आ गया। नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने आ गए इसके अंदर? सोलह आ गए। वैलेंस सेल के अंदर क्या करेंगे, दो इलेक्ट्रॉन के के अंदर, एट इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे एल के अंदर, और पांच इलेक्ट्रॉन किसके अंदर? एम के अंदर। कितने हो गए टोटल? पंद्रह इलेक्ट्रॉन हो गए। तो वैलेंसी इसकी वैसे तो कितनी रहेगी? थ्री रहेगी, ठीक है। तो वैलेंसी किसकी कितनी रहेगी? थ्री रहेगी, क्योंकि पाँच है, हमें आठ पूरे करने हैं, तो तीन किसी से लेगा, ठीक है, जब स्टेबल होगा। पाँच देना मुश्किल है और तीन लेना आसान है, तो तीन किसी से ले लेगा, तो इसकी फॉस्फोरस की वैलेंसी कितनी रहेगी हमारी? तीन रहेगी। उसके बाद हमारा सल्फर, सल्फर एस सिंबल है, सोलह इसका एटॉमिक नंबर है, नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हैं? सोलह। सल्फर को का मास नंबर कितना होता है? सल्फर का मास नंबर होता है हमारा बत्तीस। बत्तीस में से सोलह जाएंगे कितना आएगा? सोलह रहेगा। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन भी कितने आ गए? सोलह आ गए, ठीक है, सिक्सटीन आ गए। वैलेंस सेल के अंदर क्या है? पांच इलेक्ट्रॉन फॉस्फोरस में थे, तो वैलेंस सेल के अंदर एक इलेक्ट्रॉन और फिल हो जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन फिल हो गए? इसके अंदर हमारे छह इलेक्ट्रॉन फिल हो गए, दो तो यहाँ थे, तीन, तीन, चार, पाँच, छः, छः इलेक्ट्रॉन फिल हो गए वैलेंस सेल के अंदर। अब इसको आठ पूरे करने हैं तो क्या करेगा? आठ पूरे करने हैं तो या तो दो किसी से ले ले या फिर छः किसी को, छः किसी को दे दे। तो दो देना आसान है, इसलिए सल्फर की जो वैलेंसी रहेगी हमारी कितनी रहेगी? दो रहेगी, ठीक है। सल्फर की वैलेंसी कितनी है हमारी? दो है। उसके बाद हमारा क्लोरीन, क्लोरीन का सिंबल क्या हमारा? सी एल। क्लोरीन का सिंबल सी एल, एटॉमिक नंबर सत्रह हो गया, ठीक है। प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन भी कितने हो गए? सत्रह हो गए। और हमने देखा था भी क्लोरीन का जो मास नंबर होता है ना पैंतीस होता है, पैंतीस पॉइंट में पाँच होता है, ठीक है, पैंतीस ही मान लेंगे। तो सत्रह, पैंतीस में से सत्रह जाएंगे कितना आएगा? अठारह आएगा। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने आ गए इसके अंदर? अठारह आ गए। पैंतीस में से सत्रह जाएंगे तो कितना आएगा? अठारह आएगा। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन भी कितने आ गए? अठारह आ गए। वैलेंस सेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे? सात आ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन और एक्स्ट्रा फिल हो जाएगा, सात इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, ठीक है। तो एम सेल के अंदर कितने आएंगे? सात इलेक्ट्रॉन आएंगे। अब देखो एम सेल के अंदर कितने आ गए? सात इलेक्ट्रॉन आ गए, के एल एम सात इलेक्ट्रॉन आ गए। आठ पूरे करने के लिए एक की जरूरत है, तो इसकी वैलेंसी कितनी होगी हमारी? एक होगी, ठीक है। तो क्लोरीन की वैलेंसी कितनी होती है हमारी? एक ही होती है। उसके बाद हमारा अठारहवां नंबर आर्गन, आर्गन का अठारह नंबर होता है। नंबर ऑफ proton और नंबर ऑफ electron कितने हो गए इसके अंदर? अठारह हो गए। और आर्गन का जो हमने मास देखा था ना, आर्गन का मास कितना था? चालीस था, ठीक है। तो कितना था आर्गन का मास? चालीस था। तो याद रखना आपको आर्गन को कैसे लिखोगे, आर्गन को लिखते हैं हम ए आर अठारह चालीस, ए आर अठारह चालीस। नंबर ऑफ proton और neutron, नंबर ऑफ proton और electron कितने हो गए? अठारह अठारह। नंबर ऑफ electron और proton अठारह हो गए, तो नंबर ऑफ neutron कितने रहेंगे इसके अंदर? चालीस में से अठारह माइनस कर देंगे, चालीस में से अठारह माइनस कर देंगे, कितना हो गया इसके अंदर? बाईस। बाईस नंबर ऑफ neutron रहेंगे इसके अंदर। अब देखो बाईस नंबर ऑफ कितने हैं? neutron है। बाईस नंबर किसके हैं? neutron के इसमें आर्गन के अंदर। वैलेंस सेल के अंदर कितने electron आएंगे? दो electron तो के के अंदर, आठ electron एल के अंदर और आठ ही electron किसके अंदर? एम के अंदर। तो स्टेबल हो गया ये, आठ से स्टेबल होता है। तो इसकी वैलेंसी आर्गन की कितनी रहेगी? जीरो रहेगी, ना इसको किसी से लेने हैं ना इसको किसी से देने हैं, ठीक है। तो इसकी वैलेंसी कितनी रहेगी हमारी? आठ ही रहेगी। अब देखते हैं, ये थे हमारे, हमने एलिमेंट पढ़े हैं, एलिमेंट को ट्रिक से याद किया है, ठीक है। एक से बीस तक एलिमेंटों को ट्रिक से याद किया और उनकी वैलेंसी निकालनी सीखी है, ठीक है। तो याद रखना आपको, तो एलिमेंट को याद करने से पहले आपको इसके एटॉमिक नंबर याद करने पड़ेंगे, इनके एटॉमिक मास याद करने पड़ेंगे, ठीक है। उससे ही आप क्या कर सकते हो, number of proton, neutron, electron ये सब निकाल सकते हो। जब क्या होगा, आपको एटॉमिक नंबर उसके मास नंबर याद होंगे। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। देखते रहिए हमारा YouTube channel RT Tuition Centre. Unit शुरू की थी केमिस्ट्री की, atomic structure, तो उसमें जो अगला टॉपिक था यही था हमारा, नंबर ऑफ neutron proton निकालने के लिए, neutron निकालने के लिए, तो इसलिए हमने इसको अलग से कर लिया है। तो उम्मीद आपको ये सारी समझ में आई होगी। और साइंस की ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारा देखते रहे YouTube channel RT Tuition Centre. और इसमें हम क्या कर रहे हैं, वैसे तो फिफ्थ से ट्वेल्थ तक के सारे सब्जेक्ट ही पढ़ाएंगे, और आठवीं और टेंथ का मैथ और साइंस स्पेशल है, स्पेशल मैथ और साइंस की क्लासेज है, और इलेवन ट्वेल्थ की केमिस्ट्री और मैथ की, केमिस्ट्री मैथ और फिजिक्स की क्लासेज रहेगी। इसमें केमिस्ट्री भी पढ़ेंगे हम, मैथ भी पढ़ेंगे और फिजिक्स भी पढ़ेंगे। फिलहाल केमिस्ट्री की क्लासेस शुरू हो रही है। इसमें मैटर और सराउंडिंग पढ़ा था हमने, और structure of atom पढ़ चुके हैं, और टेंथ क्लास के हम फर्स्ट थ्री चैप्टर पढ़ चुके हैं, और उसके बाद हम मैथ के बहुत सारे चैप्टर पढ़ चुके हैं। आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो।
मैथ हमारा रहेगा कंपटीशन वाला भी रहेगा, एसएससी हो, एचएससी हो, सीईटी हो, डीएसएसबी हो, कोई भी कंपटीशन एग्जाम क्यों ना हो, मैथ और रीजनिंग और इसके साथ साथ जीके और जनरल साइंस तो हम पढ़ ही रहे हैं। मैं आपको बता ही रहा हूँ, ये एसएससी में आ रहे हैं क्वेश्चन, ये सीएचएसएल में आ रहे हैं, ये कौन से कंपटीशन में एग्जाम में आ रहे हैं क्वेश्चन, ये साथ साथ बताते जा रहे हैं हम। तो उम्मीद आपको ये सारी वीडियो अच्छी लग रही है। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहे हमारा YouTube channel RT Tuition Centre. Bye bye, take care.